हेलो स्टूडेंट, आज मैं आप लोग को जीके के तौर पर कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन को देंगे जो आप लोग के हर कॉम्पिटिटिव एग्जाम में आते हैं और आएंगे भी। इसमें जो है कि वन लाइनर क्वेश्चन के आंसर तुरंत आपको मिलेंगे। आपको जो है कि बिना विकल्प के अब नए ट्रेंड के आधार पर ये जो है कि क्वेश्चन आपको मिलेंगे। और पूरा वीडियो देखेंगे तो आपको एक से एक ऐसे क्वेश्चन मिलेंगे जो परीक्षा में किसी न किसी परीक्षा में अवश्य आए हुए हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं, कौन सा क्वेश्चन जो है कि कहाँ पर मिलेगा, तो इसलिए पूरा वीडियो देखना जो है कि तभी आप लोग को समझ में आएगा। ये सारे क्वेश्चन जो है कि इम्पॉर्टेंट हैं और अधिकांश क्वेश्चन पेपर में पूछे भी गए हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं और वीडियो को जो है कि शेयर करते रहिएगा। पहला क्वेश्चन है, भारत में किस स्थान को उगते सूरज की भूमि के रूप में भी जाना जाता है? तो इसका आंसर आपके सामने है, अरुणाचल प्रदेश को कहा जाता है। किसको कहा जाता है? अरुणाचल प्रदेश को कहा जाता है। अगला प्रश्न है, भारत में कौन सा त्यौहार रंगों के त्यौहार के रूप में मनाया जाता है? ये भी प्रश्न आप लोगों को पता है, तो इस प्रश्न का उत्तर है होली। अगला प्रश्न है, भारत में पहला बायोस्फीयर रिजर्व कौन सा है? भारत में पहला बायोस्फीयर रिजर्व कौन सा है? नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व है, जिसे 2012 में यूनेस्को में शामिल किया गया है। कब यूनेस्को में शामिल किया गया है? तो इस प्रश्न का एक एक्स्ट्रा पॉइंट मिल गया आप लोग को कि 2012 में यूनेस्को में शामिल किया गया। अगला प्रश्न है, भारत में प्रसिद्ध सूर्य मंदिर कहाँ स्थित है? कोणार्क में स्थित है। और कोणार्क कहाँ है? उड़ीसा में स्थित है। अगला प्रश्न है, भारत में मुद्रा जारी करने का अधिकार किसके पास है? मुद्रा जारी करने का अधिकार किसके पास है? रिजर्व बैंक, भारतीय रिजर्व बैंक को है, आरबीआई को। और आरबीआई की स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ एक जनवरी उन्नीस सौ उनचास को राष्ट्रीयकरण किया गया था और 1935 में जो है कि इसकी जो है कि 1934 में 1935 अधिनियम के तौर पर किया गया था। और इसकी भूमिका, रिजर्व बैंक की भूमिका में जो है कि बी आर अंबेडकर की अहम भूमिका रही। अगला प्रश्न है, भारत में शासन करने वाला यानी भारत में वन क्षेत्र का सबसे बड़ा क्षेत्र वाला राज्य कौन सा है? यानी भारत के किस राज्य में सबसे अधिक वन है? तो मध्य प्रदेश हो जाएगा। भारत में शासन करने वाला अंतिम मुगल बादशाह कौन था? इस प्रश्न का सही उत्तर है बहादुर शाह जफर या बहादुर शाह द्वितीय, जिसे जफर के नाम से भी जाना जाता है। और बहादुर शाह जफर को जो है कि ये कब से कब तक शासन किए थे? तो अठारह सौ सैंतीस से लेकर के अठारह सौ सत्तावन तक। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में क्या कर दिया गया था? अंग्रेजों द्वारा इन्हें जो है कि पराजित कर दिया गया था। अगला प्रश्न है, भारत में सबसे गर्म स्थान कौन सा है? भारत में सबसे गर्म स्थान कौन सा है? राजस्थान है। अगला प्रश्न है, संयुक्त राज्य अमेरिका की राजधानी कहाँ है? संयुक्त राज्य अमेरिका की राजधानी वाशिंगटन डीसी है, वाशिंगटन डीसी है। अगला प्रश्न है, भारत में स्टैचू ऑफ यूनिटी का निर्माण कहाँ किया गया है? भारत में स्टैचू ऑफ यूनिटी का निर्माण कहाँ किया गया है? इस प्रश्न का सही उत्तर है जो है कि गुजरात में किया गया है। और किसकी जो है कि स्टैचू ऑफ यूनिटी में मूर्ति बनी है? तो सरदार वल्लभ भाई पटेल की बनी है, जो 31 अक्टूबर को इनका जन्मदिन होता है। और ये मूर्ति सबसे ऊंची है, एक सौ बयासी मीटर ऊंची है, नर्मदा नदी के तट पर बनाया गया है। अगला प्रश्न है, भारत रत्न से सम्मानित होने वाली पहली भारतीय महिला कौन थी? ये थी इंदिरा गांधी, पूर्व प्रधानमंत्री, भूतपूर्व प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी थी। अगला प्रश्न है, भारतीय अंतरिक्ष कार्यक्रम का जनक किसे माना जाता है? भारतीय अंतरिक्ष कार्यक्रम का जनक विक्रम साराभाई को माना जाता है। अगला प्रश्न है, भारत किस तारीख और वर्ष को गणतंत्र हुआ? 26 जनवरी 1950। उत्तर हो जाएगा 26 जनवरी 1950। अगला प्रश्न है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के ग्रैंड ओल्ड मैन के नाम से किसे जाना जाता है? तो दादा भाई नौरोजी को जाना जाता है। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान कितनी भाषाओं को मान्यता देता है? तो भारतीय संविधान 22 भाषाओं को मान्यता देता है। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान के पिता के रूप में किसे जाना जाता है? डॉक्टर बी आर अंबेडकर को। किसको? डॉक्टर बी आर अंबेडकर को, यानी भीमराव अंबेडकर, भीमराव रामजी अंबेडकर। भारतीय संविधान में कितने मौलिक अधिकार दिए गए हैं? तो भारतीय संविधान में कितने मौलिक अधिकार इस समय है? तो छः है, और प्रारंभ में संविधान के सात अधिकार दिए गए थे, संपत्ति के अधिकार को हटा दिया गया। अगला प्रश्न है, महाराष्ट्र की राजधानी क्या है? महाराष्ट्र की राजधानी क्या है? तो इसका उत्तर है मुंबई, मुंबई है। अगला प्रश्न है, माजोली भारत के किस राज्य में स्थित एक नदी द्वीप है? ये असम में है। अगला प्रश्न है, वह राज्य जिसे भारत का चीनी का कटोरा कहा जाता है कौन सा है? तो ये उत्तर प्रदेश है। कौन सा राज्य है? उत्तर प्रदेश राज्य है। अगला प्रश्न है, विश्व का सबसे बड़ा लोकतंत्र देश कौन सा है? तो इस प्रश्न का उत्तर है भारत। अगला प्रश्न है, विश्व का सबसे लंबा लिखित संविधान कौन सा है? तो भारतीय संविधान है। अगला प्रश्न है, विश्व के सात अजूबों में से कौन सा भारत में स्थित है? कौन सा भारत में स्थित है? ताजमहल स्थित है। और ताजमहल कहाँ पर है? आगरा में है और ये उत्तर प्रदेश में है।
वुलर झील भारत के किस राज्य में स्थित है? वुलर झील भारत के किस राज्य में स्थित है? तो ये इसका उत्तर होगा जम्मू और कश्मीर में, जम्मू और कश्मीर में स्थित है। अगला प्रश्न है, वे कौन से देश हैं जो भारत के साथ सीमा साझा करते हैं? तो भारत के साथ सीमा साझा करने वाले देश का नाम आप लोगों को जो है कि एक साथ मिल गया है, चीन, भूटान, पाकिस्तान, अफगानिस्तान, म्यांमार, नेपाल और बांग्लादेश। और सबसे अधिक सीमा पूछेगा तो बांग्लादेश और सबसे कम पूछेगा तो अफगानिस्तान। ये दोनों प्रश्न का आंसर आप लोग देख लीजिए कि बांग्लादेश सबसे अधिक और सबसे कम अफगानिस्तान की सीमा लगती है। शतरंज की शुरुआत किस देश में हुई थी? तो शतरंज की शुरुआत हुई थी भारत में। शिक्षक दिवस कब मनाया जाता है? तो शिक्षक दिवस पाँच सितंबर को मनाया जाता है, भारत के दूसरे राष्ट्र दूसरे राष्ट्रपति डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन के जन्मदिन के उपलक्ष्य में। अगला है, संसद के दोनों सदनों के नाम क्या है? लोकसभा और राज्यसभा। क्या नाम है? लोकसभा और राज्यसभा। अगला प्रश्न है, सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश कितने आयु तक अपने पद पर बने रहते हैं? पैंसठ वर्ष। कितने वर्ष तक? पैंसठ वर्ष तक। समुद्रों में बिछाई जाने वाली बारूदी सुरंगें क्या कहलाती है? समुद्रों में बिछाई जाने वाली बारूदी सुरंगें क्या कहलाती है? मैग्नेटिक माइंस कहलाती है, मैग्नेटिक माइंस। समुद्री मार्ग से संपूर्ण विश्व का चक्कर लगाने वाला प्रथम व्यक्ति कौन था? फर्डिनेंड मैगलन था। कौन था? Ferdinand Magellan. समुद्रगुप्त किसका पुत्र था? चंद्रगुप्त प्रथम का। समुद्र पार भारत का सबसे निकटतम पड़ोसी देश कौन सा है? तो इस प्रश्न का उत्तर है श्रीलंका। श्रीलंका भारत के सबसे जो है कि पड़ोसी देश है समुद्र पार के हिसाब से। अगला प्रश्न है, समानता, स्वतंत्रता एवं बंधुत्व किस क्रांति का नारा था? तो यह जो है कि फ्रांस की राजक्रांति का नारा था। और फ्रांस की राजक्रांति कब हुई थी? सत्रह सौ नवासी में, one seven eight nine, one seven eight nine. समाजवाद शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया? समाजवाद शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम रॉबर्ट ओवेन ने किया था। और वैज्ञानिक समाजवाद के जनक के रूप में कार्ल मार्क्स को माना जाता है, वैज्ञानिक समाजवाद की बात होगी तो। अगला प्रश्न है, समर इन कलकत्ता किसकी रचना है? समर इन कलकत्ता कमला दास की है। किसकी रचना है? कमला दास की है। सम भूकंप रेखा किस प्रकार का होता है? सम भूकंप रेखा किस प्रकार का होता है? तो ये अनियमित होता है। सम भूकंप रेखा किस प्रकार का होता है? अनियमित होता है। अगला प्रश्न है, समझौता एक्सप्रेस किन दो, किन दो देशों के मध्य चलने वाली ट्रेन है? ये भारत तथा पाकिस्तान के मध्य चलने वाली ट्रेन है। सभी दिशाओं, सभी दशाओं में मृत्युदंड क्षमा करने की शक्ति किसमें निहित है? राष्ट्रपति में निहित है। किसमें है? राष्ट्रपति में। सबसे हल्का धात्विक तत्व कौन सा है? लिथियम। सबसे हल्का धात्विक तत्व कौन सा है? लिथियम। सबसे हल्का तत्व कौन सा है? हाइड्रोजन। सबसे हल्का तत्व कौन सा है? हाइड्रोजन।
सबसे लवणीय सागर कौन सा है? सबसे लवणीय सागर यानी सबसे अधिक लवण की यह सागर कौन सा है? तो मृत सागर है। सबसे लंबी कोशिका कौन सी है? तंत्रिका तंत्र की कोशिका है। तंत्रिका तंत्र की कोशिका है। सबसे भारी धातु कौन सा है? ओस्मियम है। ओस्मियम है कौन सा धातु है? सबसे बड़ा, सबसे भारी धातु ओस्मियम है। मनुष्य, सबसे पहले मनुष्य ने किस धातु का प्रयोग किया था? सबसे पहले मनुष्य ने किस धातु का प्रयोग किया था? इसका उत्तर होगा तांबा। सबसे छोटा गुणसूत्र किसमें पाए जाते हैं? ये शैवाल में पाए जाते हैं। शैवाल कहाँ पाया जाता है? जो है कि पानी में पाया जाता है, नदी, तालाब और जो है कि सागर, महासागर में। अगला प्रश्न है, सबसे छोटी, छोटा कोशिकीय अंग कौन सा है? राइबोसोम है। सबसे छोटा कोशिकीय अंग राइबोसोम है। अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न है, सबसे कम उम्र में राष्ट्रपति पद को सुशोभित करने वाले व्यक्ति कौन थे? तो ये थे नीलम संजीव रेड्डी। नीलम संजीव रेड्डी ये भारत के छठे राष्ट्रपति थे और ये 1977 से 1982 तक भारत के राष्ट्रपति रहे और एकमात्र यही राष्ट्रपति हैं जो निर्विरोध चुनाव चुने गए थे, निर्विरोध चुने गए थे। सबसे अधिक विद्युत ऋणात्मक तत्व कौन सा है? तो फ्लोरीन है। सबसे अधिक विद्युत ऋणात्मक तत्व कौन सा है? फ्लोरीन है। अगला प्रश्न है, सबसे अधिक लचीली और पीटकर पत्र बनाए जाने योग्य धातु कौन सा है? तो ये सोना है। सोना को पीट करके सबसे जो है कि बनाए जाने वाला योग्य धातु है सोना। सबसे अधिक रेडियो सक्रियता किसकी होती है? तो रेडियम की होती है। सबसे अधिक रेडियो सक्रियता किसकी होती है? रेडियम की होती है। अगला प्रश्न है, सबसे अधिक मात्रा में रेडियो सक्रिय पदार्थ किस चट्टान से प्राप्त होता है? तो ग्रेनाइट चट्टान से होता है। किससे होता है? ग्रेनाइट चट्टान से होता है। सबसे अधिक बार बजट पेश करने वाले वित्त मंत्री कौन थे? मोरारजी देसाई, जिन्होंने दस बार जो है कि वित्त को जो है कि वित्त बजट को प्रस्तुत किया। कितनी बार? दस बार। सद्भावना दिवस कब मनाया जाता है? सद्भावना दिवस बीस अगस्त को मनाया जाता है और बीस अगस्त को किसका जन्मदिन है? भूतपूर्व प्रधानमंत्री राजीव गांधी का जन्मदिन है। सत्यमेव जयते किस उपनिषद से लिया गया है? तो मुंडकोपनिषद से लिया गया है। किससे लिया गया? मुंडकोपनिषद से लिया गया है। अगला प्रश्न है, सतीश धवन स्पेस सेंटर कहाँ स्थित है? श्रीहरिकोटा आंध्र प्रदेश में स्थित है। सती प्रथा का प्रथम प्रमाण किस अभिलेख में मिलता है? एरण अभिलेख में मिलता है और एरण अभिलेख भानुगुप्त का है, यह 510 ईस्वी का है और ये एरण कहाँ पर है? मध्य प्रदेश में है।
सतलज, चिनाब और रावी किसकी सहायक नदियां है? सिंधु नदी की सहायक नदी है। सचिन तेंदुलकर का पूरा नाम क्या है? सचिन रमेश तेंदुलकर। सचिन रमेश तेंदुलकर। अगला प्रश्न है, संस्कृत ग्रंथ अष्टाध्यायी किस विषय से संबंधित है? तो व्याकरण से संबंधित है। और अष्टाध्यायी किसने लिखा है? तो पाणिनि ने। सर्वप्रथम शून्यवाद का प्रतिपादन करने वाले बौद्ध दार्शनिक कौन थे? नागार्जुन थे। कौन थे? नागार्जुन थे। सर्वप्रथम खोजा गया क्षुद्र ग्रह कौन सा है? सेरेस है। सेरेस है। सर्वप्रथम किसने होम रूल लीग की स्थापना की? तो बाल गंगाधर तिलक ने किया था। कब? 1916 ईस्वी में। अगला प्रश्न है, सर्वप्रथम किस राज्य में लोक अदालत आयोजित की गई थी? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है गुजरात। सर्वप्रथम किस भारतीय साहित्यकार को नोबेल पुरस्कार प्रदान किया गया था? रविंद्रनाथ टैगोर को। कब? 1913 में। कौन सी पुस्तक? गीतांजलि के लिए। अगला प्रश्न है, सरस्वती सम्मान के तहत कितनी राशि प्रदान की जाती है? पंद्रह लाख रुपए की जाती है। सरस्वती सम्मान किस संस्था के द्वारा दिया जाता है? के के बिरला फाउंडेशन के द्वारा दिया जाता है। अगला प्रश्न है, सरस्वती सम्मान कब प्रारंभ किया गया? उन्नीस सौ इक्यानवे में। कब प्रारंभ किया गया? 1991 में। सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है गीत की रचना किसने की? इस प्रश्न का सही उत्तर है राम प्रसाद बिस्मिल ने। सरदार वल्लभ भाई पटेल राष्ट्रीय पुलिस अकादमी कहाँ स्थित है? यह जो है कि हैदराबाद आंध्र आंध्र प्रदेश में था, अब तेलंगाना में चला गया। अगला प्रश्न है, सरकार द्वारा वर्ष में किए जाने वाले खर्चों पर किसके नियंत्रण को सर्वोच्चता प्रदान की गई है? संसद के। किसको? संसद को प्रदान की। अगला प्रश्न है, सरकार द्वारा पुरानी मुद्रा को समाप्त कर नई मुद्रा चलाना क्या कहलाता है? विमुद्रीकरण कहलाता है। संसद के लिए राष्ट्रपति का अभिभाषण कौन तैयार करता है? केंद्रीय मंत्रिमंडल। अगला प्रश्न है, संसद के दोनों सदनों में प्रश्नकाल के ठीक बाद के समय को क्या कहा जाता है? शून्यकाल कहा जाता है। क्या कहा जाता है? शून्यकाल कहा जाता है। और यह जो है कि भारत के प्रश्नकाल के ठीक बाद शुरू होता है और इसका समय होता है बारह बजे से एक बजे तक। संसद का कौन सा सदन अस्थायी सदन है? तो राज्यसभा है। राज्यसभा संसद का अस्थायी सदन। अगला प्रश्न है, संसद का कौन सा सदन निम्न सदन कहलाता है? लोकसभा कहलाता है, जो प्रत्यक्ष जनता के द्वारा चुने जाते हैं। संसद का कौन सा सदन उच्च सदन कहलाता है? राज्यसभा कहलाता है। अगला प्रश्न है, संविधान सभा ने तिरंगा को राष्ट्रीय ध्वज के रूप में कब अपनाया? 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को। 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को। संविधान सभा ने किसे प्रारूप समिति का अध्यक्ष चुना? भीमराव अंबेडकर को। भीमराव अंबेडकर को।
अगला प्रश्न है, संविधान सभा द्वारा कब संविधान को पारित कर दिया गया? 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। संविधान सभा को अंतरिम संसद में कब पारित कर दिया गया था? 26 जनवरी 1950 को। संविधान सभा के लिए चुनी गई सभी महिलाएं किस पार्टी से संबद्ध थी? कांग्रेस पार्टी से। संविधान सभा के मौलिक अधिकार समिति के कौन अध्यक्ष थे? सरदार वल्लभ भाई पटेल। सरदार वल्लभ भाई पटेल। अगला प्रश्न है, संविधान के संविधान के लागू होने के समय संविधान के लागू होने के समय कितने मौलिक अधिकार थे? सात थे। अब वर्तमान में छः हो गए हैं। मौल संपत्ति के अधिकार को संवैधानिक अधिकार घोषित कर दिया गया है। संविधान में हिंदी को क्या कहा गया है? संविधान में हिंदी को राजभाषा कहा गया है। संविधान में संशोधन की प्रक्रिया किस अनुच्छेद में वर्णित है? संशोधन की प्रक्रिया अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ में वर्णित है और ये संशोधन की प्रक्रिया दक्षिण अफ्रीका से लिया गया है। कहाँ से लिया गया है? दक्षिण अफ्रीका से। संविधान निर्माण में कितना समय लगा? दो वर्ष ग्यारह माह अठारह दिन। कितना समय लगा? दो वर्ष ग्यारह माह अठारह दिन। अगला प्रश्न है, संविधान के किस संशोधन के तहत मौलिक कर्तव्य को जोड़ा गया है? तो बयालीसवें संविधान संशोधन 1976 द्वारा जोड़ा गया है। और मौलिक कर्तव्य किस देश से लिया गया है? तो रूस के संविधान से लिया गया है। अगला प्रश्न है, संविधान के किस भाग में राज्य के नीति निर्देशक तत्व वर्णित है? तो भाग चार में वर्णित है, छत्तीस से इक्यावन तक में। संविधान के किस अनुच्छेद में विधानसभा का गठन वर्णित है? अनुच्छेद 170 में। संविधान की व्याख्या करने का अंतिम अधिकार किसे प्राप्त है? सर्वोच्च न्यायालय को प्राप्त है। सर्वोच्च। अगला प्रश्न है, संविधान की किस अनुसूची में दल बदल संबंधी कानून वर्णित है? तो दसवीं अनुसूची में। दसवीं अनुसूची कब पारित किया गया था? नाइनटीन जो है कि एटी फाइव में किया गया था। और ये कौन सा संविधान संशोधन था? ये संविधान संशोधन था आपका बावनवा संविधान संशोधन था। अगला प्रश्न है, संविधान का व्याख्याकार और संरक्षक किसे कहा जाता है? सर्वोच्च न्यायालय को। सर्वोच्च न्यायालय को कहा जाता है। संयुक्त संसदीय समिति में कितने सदस्य होते हैं? पैंतालीस होते हैं। संयुक्त संसदीय समिति में लोकसभा के कितने सदस्य होते हैं? तीस होते हैं। अगला प्रश्न है, संयुक्त संसदीय समिति में राज्यसभा के कितने सदस्य होते हैं? पंद्रह। संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना कब हुई थी? कब की गई थी? चौबीस अक्टूबर 1945 को। संयुक्त राष्ट्र संघ का वर्तमान सदस्य संख्या कितनी है? तो इस प्रश्न का उत्तर है 193। संयुक्त राष्ट्र संघ के महासचिव की नियुक्ति कितने वर्षों के लिए की जाती है? पाँच वर्षों के लिए की जाती है। आखिरी और लास्ट प्रश्न है, संयुक्त राष्ट्र संघ के प्रथम महासचिव कौन थे? त्रिगवेली थे। कौन थे? त्रिगवेली थे। इस तरह से आप लोगों को जो है कि व्याख्या न करते हुए डायरेक्ट उत्तर वाले प्रश्नों को दिया गया है। और आप लोग को जो है कि अगर वीडियो अच्छा लगे तो इसे शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और जिन प्रश्नों को आप लोगों को जो है कि व्याख्या चाहिए उसका भी कमेंट करके आप लोग पूछ सकते हैं। और आप लोगों को जो है कि ऐसे ही जो है कि जीके जीएस के क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा दिए जाएंगे कम समय में, और आप लोग जो है कि इसे अधिक से अधिक तैयारी करके अपना जो है कि तैयारी को पूरा करिए और जो है कि आने वाले कॉम्पिटिटिव एग्जाम को जो है कि में सक्सेस होइए, ये मेरी जो है कि शुभकामना है। धन्यवाद।